मेथी एक ऐसी औषधि है जो सभी भारतीय रसोई घरों में आसानी से दिखाई दे जाती है, क्योंकि मेथी को हम अपने भोजन में अलग-अलग तरह से इस्तेमाल करते हैं, जैसे मेथी के पराठे, मेथी की सब्जी या मेथी मसाले के रूप में, और कभी-कभी छौंक के लिए मेथी के बीजों का इस्तेमाल किया जाता है। पर क्या डायबिटीज़ में इन्हें खाना सेफ होगा? आपने सुना होगा कि डायबिटीज़ में मेथी का इस्तेमाल करें, मेथी दाने का इस्तेमाल करें। आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे कि क्या शुगर के पेशेंट को मेथी दाना खाना चाहिए। मेथी के पराठे सभी घरों में मेथी का सीज़न आने से ही बनने शुरू हो जाते हैं। मेथी को हरी पत्तेदार सब्जियों में गिना जाता है जो स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। मेथी को सब्जी, पराठे और मसाले के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। मेथी के बीज को कई आयुर्वेदिक दवाइयों में भी इस्तेमाल किया जाता है। कई लोग वज़न घटाने के लिए मेथी का पानी पीते हैं। ये माना जाता है कि मेथी ब्लड शुगर को डाउन कर देती है। तो क्या डायबिटीज़ के रोगियों के लिए इसका सेवन सुरक्षित है? आइए जानते हैं आज के वीडियो में। डब्ल्यू एच ओ का ऐसा मानना है कि 2030 तक मधुमेह सबसे ज़्यादा जान लेने वाली बीमारी बन जाएगी। भारत में भी हर दूसरा व्यक्ति मधुमेह का शिकार हो रहा है। वयस्कों के साथ-साथ बच्चों में भी अब ये समस्या देखी जाती है। वास्तव में मधुमेह का कारण गलत खान-पान और अस्वस्थ जीवन शैली है। मुख्यतः मधुमेह दो प्रकार का होता है, टाइप वन और टाइप टू। इसके अलावा कुछ और प्रकार भी बताए गए हैं, जैसे गर्भकालीन मधुमेह और प्री डायबिटीज़। यूँ तो मेथी सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद है, पर डायबिटीज़ से ग्रस्त मरीजों की स्थिति थोड़ी नाजुक हो जाती है। इसमें सिर्फ शुगर बढ़ना ही नहीं, बल्कि अचानक शुगर का घटना भी जोखिम का कारण हो सकता है। इसलिए क्या शुगर डाउन करने वाली मेथी को क्या डायबिटीज़ के रोगी ले सकते हैं? जी हाँ, मधुमेह के पेशेंट के लिए मेथी खाना सुरक्षित है, क्योंकि मधुमेह वाले लोगों के लिए इसके फायदे कई हो सकते हैं। मेथी में फाइबर होता है जो शरीर में कार्बोहाइड्रेट के अवशोषण को धीमा करके रक्त शर्करा यानी कि ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। वास्तव में मेथी शुगर डाउन नहीं करती, बल्कि इसमें ऐसे यौगिक होते हैं जो इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार कर सकते हैं और इंसुलिन प्रतिरोध को कम कर सकते हैं। इस तरह मेथी मधुमेह के प्रबंधन में महत्वपूर्ण कारक साबित हो सकती है। इसकी मात्रा की बात करें तो आयु, वजन और समस्त स्वास्थ्य के कारकों या दूसरे फैक्टर के आधार पर भिन्न-भिन्न मात्रा में मेथी का सेवन किया जाना चाहिए। आमतौर पर मेथी का सेवन कम मात्रा में करने की सलाह दी जाती है, जैसे एक से दो चम्मच मेथी के बीज रात भर पानी में भिगोकर सुबह सेवन करें या थोड़ी मात्रा में अपने भोजन में मेथी के ताज़े या सूखे पत्ते मिलाएं। डायबिटीज़ के पेशेंट मेथी को कैसे इस्तेमाल करें?
मेथी को पानी में भिगोकर इस्तेमाल कर सकते हैं। मेथी दाने का सेवन करने का सबसे आसान और सरल तरीका है इसे भिगोकर अपनी डाइट में शामिल करना। मेथी दाने को पूरी रात पानी में डालकर भिगो दें, फिर सुबह उठकर आप इस पानी को उबालकर पी लें। सुबह खाली पेट ये पानी पीने से आपको काफ़ी सारे फ़ायदे मिलेंगे, जिनमें से एक है डायबिटीज़ कंट्रोल करना। दूसरा बात करते हैं मेथी को अंकुरित करके खाने की। आप चाहें तो मेथी दाने को अंकुरित करके भी अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। इसे आप चने या किसी अन्य दाल की तरह अंकुरित कर सकते हैं। साथ ही अंकुरित मेथी के बीज के आप पराठे बना सकते हैं, सब्जी में डाल सकते हैं या आप इसका हेल्दी सैंडविच भी बना सकते हैं। हालांकि ये स्वाद में थोड़ा कड़वा होता है, इसलिए आप इसे अन्य सामग्रियों के साथ मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। मेथी पाउडर की बात करें तो मेथी के दानों का पाउडर बनाकर रख सकते हैं। इसमें आप करेले के बीज भी मिला सकते हैं और दोनों का पाउडर बनाकर रख लें। इस पाउडर को सुबह खाली पेट लिया जा सकता है। ये गर्म पानी में मिलाकर भी पी सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे मेथी के कुछ फ़ायदे। अगर आप मेथी दाने को सही मात्रा में और ठीक से इस्तेमाल करते हैं तो कोई कारण नहीं कि आपके ब्लड शुगर लेवल को ये कम ना कर सके। लेकिन क्या मेथी दाने का कोई नुकसान भी हो सकता है? जी हाँ, मेथी दाने का नुकसान भी हो सकता है। मेथी दानों के फ़ायदे के अलावा अगर आप मेथी दाना गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा मात्रा इस्तेमाल करते हैं, तो इससे दस्त, सूजन और पेट में खराबी जैसी बीमारियां हो सकती हैं। इसके लिए आपको शुरुआत में मेथी दाना थोड़ी मात्रा में इस्तेमाल करना है। अगर वो आपके शरीर को सूट करता है तभी आप उसकी मात्रा को थोड़ा-थोड़ा बढ़ा सकते हैं। अगर पाचन संबंधी कोई परेशानी है तो इसके लिए खूब पानी पिएं। कुल मिलाकर मेथी को संतुलित आहार के हिस्से के रूप में शामिल करना मधुमेह वाले रोगियों के लिए काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। बस इतना ध्यान रखें कि जब भी मेथी दाना खाने की शुरुआत करें तो अपने चिकित्सक से परामर्श ज़रूर ले लें। आशा करता हूं आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।